अगर आप अपना Facebook का purana id को लॉगिन करना चाहता हो या फिर वापस लाना चाहता हो, लेकिन आप लोगों को अपना Facebook का purana id का जो पासवर्ड था वो याद नहीं है या फिर लॉगिन नहीं हो रहा है, तो आज के ये वीडियो में ए टू जेड बताऊंगा अपना Facebook का जो purana id है उसको कैसे वापस ला सकते हो। और आपको ये वापस लाने के लिए पासवर्ड के भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज के ये वीडियो में सब ए टू जेड बताऊंगा। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, देखिए हमारे वीडियो को फर्स्ट से लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों देखिए इसके लिए सबसे पहले अपना जो Facebook है उसको ओपन कर लेना होगा। तो आप जैसे ही अपना Facebook को ओपन कर लोगे, ओपन कर लेने के बाद आपके सामने इस टाइप का शो होगा। अगर आपको अभी Facebook लॉगिन है तो उसको लॉग आउट करके लॉगिन, लॉग आउट करके इस तरह से ओपन कर लेना होगा। तो देखिए आप जैसे ही ओपन करोगी, ओपन कर लेने के बाद अपना जो आईडी है यहाँ पर शो होगा। अगर आपको ये आईडी लॉगिन करना है तो यहाँ से लॉगिन पर क्लिक करके लॉगिन कर सकते हो, लेकिन हमें तो ये आईडी नहीं है तो मैं इसीलिए लॉगिन पर नहीं क्लिक करूँगा। तो हमें तो दूसरा आईडी ढूंढना है। तो दूसरा आईडी ढूंढने के लिए आपको यह लॉगिन के नीचे एक ऑप्शन मिला है log in to another account. तो आपको सिंपली यहाँ पर log in to another account पर ही क्लिक कर लेना होगा। तो दोस्तों देखिए मैंने अभी यहाँ पर क्लिक कर लूँगा। तो क्लिक कर लेने के बाद आपके सामने इस टाइप का शो होगा। तो अभी आपको यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर डालने के लिए बोल रहा है, पासवर्ड बोल रहा है। तो हमें तो अपना पासवर्ड याद नहीं है। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए लॉगिन के नीचे एक ऑप्शन आया है फॉरगॉट पासवर्ड लिखा हुआ है। तो आपको सिंपली यहाँ से फॉरगॉट पासवर्ड पर ही क्लिक कर लेना होगा। तो दोस्तों देखिए मैंने अभी फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पर अलाउ मांगेगा, आपको सिंपली अलाउ कर देना होगा। देखिए एक बार दो बार अलाउ मांग रहा है, तो आपको अलाउ कर देने के बाद आपके सामने हो सकता है इस टाइप का शो होगा। तो यहाँ से भी अगर आपको आईडी है तो यहाँ से सेलेक्ट करके लॉगिन कर सकते हो। अगर यहाँ से कोई भी आईडी आपका नहीं है तो आपको यहाँ नीचे एक ऑप्शन आया है I don't see my account, तो आपको simply I don't see my account पर क्लिक कर लेना होगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर नीचे ही शो हो रहा है। तो मैं अभी I don't see my account पर क्लिक कर लूँगा, आपको भी ऐसा करके क्लिक कर लेना होगा। अब आपके सामने ऐसा शो होगा। दोस्तों देखिए आप जब भी Facebook अकाउंट बनाते हो या फिर Facebook आईडी बनाते हो, आपको कोई ना कोई मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ता ही है, क्योंकि मोबाइल नंबर के बिना Facebook अकाउंट नहीं होते। तो आपने जिस मोबाइल नंबर से अपना Facebook अकाउंट खोला था या फिर बनवाया था तो वही मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल लेना होगा। तो दोस्तों मैं अभी मैंने जो मोबाइल नंबर से मेरा Facebook अकाउंट बनाया था मैं अभी उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर डाल दूँगा। तो आपको भी इसी तरीके से अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल लेना होगा। तो दोस्तों मोबाइल नंबर डाल लेने के बाद यह देखिए एक ब्लू वाला ऑप्शन फाइंड अकाउंट। तो अभी आपको यहाँ से सिंपली फाइंड अकाउंट पर क्लिक कर देना होगा। दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक कर देने के बाद देखिए फिर से मेरे पास वो तीन ही आईडी शो हो रहे हैं, क्योंकि मैंने ये मोबाइल नंबर से ये तीन ही आईडी Facebook आईडी बनाया था। तो यहाँ से आपने जो Facebook आईडी को लॉगिन करना चाहता हो उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना होगा। तो देखिए मैंने इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा। तो आपको भी अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना होगा। तो मैं देखिए मैंने जैसे यह नीचे वाला आईडी पर क्लिक करूँगा, क्लिक कर लेने के बाद आपके सामने ऐसा शो हो जाएगा। देखिए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना अपना जो Facebook आईडी है लॉगिन नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों अभी आपके सामने इस टाइप का शो होगा। सबसे ऊपर अपना जो मोबाइल नंबर डाल दिया था वही नंबर यहाँ पर सेलेक्ट हुआ दिखाई देगा और नीचे एंटर पासवर्ड टू लॉगिन दिखाई देगा। तो आपको तो पासवर्ड याद नहीं है, इसीलिए आपको ऊपर वाला ही सेलेक्ट करके रखना होगा। तो सेलेक्ट करके रखने के बाद नीचे देखिए एक कंटिन्यू वाला ऑप्शन शो हो रहा है आपके सामने। तो आपको अभी यहाँ से जो कंटिन्यू वाला ऑप्शन है आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर लेना होगा। दोस्तों देखिए मैंने जिस टाइप से कर रहा हूँ आपको भी वैसे ही कर लेना होगा, वरना लॉगिन नहीं होगा। तो आप जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, क्लिक कर लेने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस टाइप का शो होगा। देखिए मैंने अभी कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। तो देखिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेने के बाद देखिए यहाँ पर लोडिंग हो रही है। देखिए यहाँ पर इंटर कोड लिखा दिखाई दे रहा है। तो अभी आपके फ़ोन में एक ओटीपी चल कर आएगा। देखिए मेरा फ़ोन में एक ओटीपी आएगा अभी, तो आपको भी थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। देखिए मेरा फ़ोन में ओटीपी चला आया, तो मैंने सिंपली यहाँ से ओटीपी को कॉपी कर लिया और यहाँ पर पेस्ट कर दिया। कॉपी पेस्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन मिल गया कंटिन्यू। तो आपको अभी यहाँ से कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर देना होगा। तो दोस्तों यह देखिए नीचे डोंट गेट ए कोड आप यहाँ पर नहीं क्लिक कर लेना होगा। तो आपको ओटीपी मिल गया है, इसीलिए आपको सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। तो देखिए मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद आपके सामने देखिए क्रिएट ए न्यू पासवर्ड, आपको नया पासवर्ड बनाने के लिए ऑप्शन मिल गया है। तो अब अभी जो पासवर्ड रखना चाहता हो वही आप रख सकते हो। सिंपली आप अपना पासवर्ड को रखने के बाद क्या करना होगा, देखिए मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखिए मैंने तुरंत मैंने जल्दी से मेरा जो पासवर्ड है मैं बना लूँगा। तो ऐसे ही आप लोगों को भी अपना जो पासवर्ड है बना लेना होगा।
तो दोस्तों पासवर्ड बना लेने के बाद आपको फिर से देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिल गया है कंटिन्यू वाला दिखाई दे रही है। तो आपको सिंपली यहाँ से कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। तो दोस्तों देखिए मैंने अभी कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। तो मैंने जैसे ही क्लिक कर दिया, क्लिक कर लेने के बाद देखिए आपके सामने इस टाइप का कुछ शो होगा। देखिए नेट स्लो है इसीलिए लोडिंग। देखिए यहाँ पर अपना जो प्रोफाइल था वो शो होगा। तो यहाँ से आपको सिंपली जो सेव लिखा हुआ दिखाई दे रहे है सबसे नीचे, देखिए यहाँ ऊपर प्रोफाइल और सबसे नीचे देखिए एक सेव और एक not now. तो आपको सिंपली यहाँ से जो सेव लिखा दिखाई दे रहा है ब्लू वाला, तो आपको सिंपली यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना होगा। तो दोस्तों देखिए मैंने सेव पर क्लिक कर दिया। क्लिक कर देने के बाद देखिए यहाँ पर अपना जो एक्सेस है वो मांग रहे हैं, आप चाहे तो इसे कंटिन्यू कर सकते हो या फिर ये स्किप कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने कंटिन्यू नहीं करूँगा, मैंने स्किप कर दूँगा। तो देखिए मैंने यहाँ ऊपर जो देखिए सबसे राइट साइड पर स्किप लिखा हुआ आया है, तो मैंने अभी यहाँ से सिंपली स्किप कर दूँगा। तो आपको भी स्किप कर देना होगा। तो देखिए सेकंड वाला एक ऑप्शन आया है, तो मैंने इसको भी स्किप कर दूँगा यहाँ से। तो स्किप कर देने के बाद देखिए यहाँ पर जो ब्लू वाला एक ऑप्शन आया है, आपको सिंपली यह जो ट्राई इंग्लिश यूके यहाँ पर क्लिक कर लेना होगा। तो उसके बाद आपको अलाउ कर देना है या फिर डेनी कर दो, हो जाएगा। तो देखिए अपना जो Facebook आईडी है लॉगिन हो जाएगा, जितना भी पुराना हो। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी अपना जो Facebook अकाउंट है, जितना भी पुराना अकाउंट है, आप लॉगिन कर सकते हो। दोस्तों अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिला तो वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि दोस्तों मैंने ऐसा ही वीडियो बनाता हूँ। अगर फिर भी आपके कोई प्रॉब्लम है तो वीडियो के कमेंट पर आप लोग बता सकते हो।